Hello everyone, welcome to Study Vibes Education. Study Vibes Education पर आप सभी का स्वागत है और मैं आशुतोष टेलर आप सभी का स्वागत करता हूं। Paytm IPO आज से खुलेगा, देश का सबसे बड़ा आईपीओ। तो आईपीओ क्या है और पेटीएम का ये आईपीओ की स्कीम क्या बताई जा रही है मार्केट के अंदर, इसके ऊपर हम आज डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ हम उन चीज़ों पर भी डिस्कस करेंगे कि इससे रिलेटेड जो भी टर्म्स होती है जो मार्केट में बोली जाती है या फिर यूज़ में ली जाती है, उन सभी के बारे में भी हम चर्चा करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। उससे पहले मैं आशुतोष टेलर आप सभी का स्वागत करता हूं Study Vibes Education पर, और आप हमसे यहाँ पर सोशल मीडिया हैंडल्स पर जुड़ सकते हैं। लिंक वो है डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो आप सभी वहाँ पे जाके हमसे जुड़ सकते हैं। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम हेडलाइन को देख लेते हैं कि Paytm IPO आज से खुलेगा, देश का सबसे बड़ा आईपीओ। निवेश करने से पहले जान लें कुछ खास बातें कि इनके बारे में क्या-क्या डिस्कस हो सकता है। पेटीएम को आप सभी आ, मेरे हिसाब से आप सभी जानते ही होंगे, जो फ़ोन से ट्रांसफ़र करते हैं मनी को और ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं तो भी वहाँ पर पेटीएम बहुत ज़्यादा यूज़ में आता है। पर यहाँ पर पेटीएम जो है आईपीओ के ऊपर यूज़ में आ रहा है। तो आईपीओ क्या चीज़ है, इस चीज़ के बारे में हम, और निवेश किस तरह से होगा share market के अंदर या फिर बाज़ार के अंदर, वो सारी चीज़ें हम यहाँ पर देखेंगे। देश का सबसे बड़ा आईपीओ Paytm IPO है। निवेशकों को लंबे समय से इसका इंतजार था, मतलब लोग यहाँ पर इंतजार कर रहे थे लंबे समय से, और मौजूदा समय में आईपीओ मार्केट में काफ़ी तेज़ी से देखने को मिली है, मतलब अच्छी खासी तेज़ी यहाँ पर देखने को मिली है। तो यहाँ पर आईपीओ जो है इंटरल इंटरनल पब्लिक ऑफरिंग, तो यहाँ पर आईपीओ की फुल फॉर्म है कि इंटीरियल इंटीरियल पब्लिक ऑफरिंग, इसे ही बोला जाता है आईपीओ। आईपीओ जो होता है वो एक तरह से हम ये कह सकते हैं कि private corporate corporation to the public in a new stock insurance insurance के अंदर हो सकता है। तो आईपीओ जो होता है वो allow to company to raise capital from public investors. Investors यहाँ पर जो भागीदार बन सकते हैं, इन्वेस्टर्स बन सकते हैं, इन्वेस्टर्स यहाँ पर आ सकते हैं और स्टॉक मार्केट में कंपनी के यहाँ पर शेयर्स या कैपिटल्स जो होती हैं उसे परचेज कर सकते हैं। जनरल पब्लिक पब्लिकली उसे परचेज कर सकते हैं, उस कंपनी के भागीदार बन सकते हैं। अगर share market में उछाल देखी जाएगी और आईपीओ और एफडीओ, एफपीओ जो होते हैं, एफपीओ के साथ में कुछ इनके स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टर्स जो होते हैं वो इन्वेस्ट करते हैं, तो उनमें जो उछाल देखी जाती है फिर वो उनको अच्छे दाम आने पर वो शेयर जो स्टॉक्स जो होते हैं उनको बेच दिया जाता है। ये सारी चीज़ें हैं जो बिजनेस के टर्म में हम यहाँ पर देखते हैं। और आईपीओ जो होता है वो अमूमन हम देखते हैं कि आईपीओ इस तरह से कहा जा सकता है कि पब्लिक के लिए होता है, आप, मैं और कोई भी इसे खरीद सकता है, ठीक है। और ऑफरिंग का मतलब देखा जा जाए तो देने से है या फिर दे दिए जाने से है। चूँकि शेयर बाजार के बारे में अगर बात कर रहे हैं तो तो यह निश्चित रूप से वित्तीय से संबंधित होता है, जो आप देख रहे हैं कैपिटल से संबंधित होगा या फिर इकोनॉमी से, इकोनॉमिक से संबंधित होगा। आई होप आपको यहाँ तक समझ में आया होगा। तो पेटीएम जो है, पेटीएम यहाँ पर आईपीओ कर रहा है आज, यानी 8 नवंबर की ये न्यूज़ है, 8 नवंबर को लॉन्च करने वाला है। निवेशकों के पास में आने वाले 10 नवंबर 2021 तक इसमें निवेश करने का मौका होगा, ऐसा कहा जा रहा है खबर के द्वारा। पेटीएम की पे, payment company one nine seven communication one nine seven communications का प्रारंभिक सार्वजनिक निगम आईपीओ खोला गया है। सार्वजनिक प्रारंभिक सार्वजनिक निगम जिसे हिंदी में बोला जाता है तो आईपीओ बोला जाता है, तो आईपीओ खोला जा रहा है। निवेशक दो हज़ार, निवेशक 2021 10 नवंबर तक आईपीओ का पैसा लगा सकते हैं, मतलब पैसा लगा के आप कंपनी के भागीदार बन सकते हैं, कैपिटल खरीद सकते हैं। कैपिटल खरीदने में राइज होने पर आप उसको वापस सेल कर सकते हैं, ऐसा आईपीओ के द्वारा कहा जाता है। पेमेंट, आपको पेमेंट जो है पेटीएम, पेटीएम आप सिर्फ एक नाम सुनते हैं, पर पेटीएम जो कंपनी है वो पेमेंट कंपनी होती है, पेमेंट पेरेंट कंपनी होती है। पेरेंट कंपनी यहाँ पर जो है वन नाइन सेवन स्टॉक्स जो चलते हैं वन नाइन सेवन के नाम से भी चलते हैं, वन नाइन सेवन कम्युनिकेशन, तो ये होता है। पेरेंट कंपनी काफ़ी सारी होती है, आप जैसे एप्पल की देख सकते हैं, गूगल की देख सकते हैं, गूगल की पेरेंट कंपनी यूट्यूब वगैरह वगैरह, यूट्यूब, ये सारी चीज़ें गूगल की पेरेंट कंपनी है। तो इसी तरह इसी की भी पेरेंट कंपनी। देश का सबसे बड़ा आईपीओ जो है, है निवेशकों को लंबे समय से इसका इंतजार है। मौजूदा स्थिति में, मौजूदा समय में आईपीओ मार्केट में काफ़ी तेजी देखने को मिल रही है। पेमेंट डिजिटल लेन देन का सुविधा प्रदान करता है, करने वाली प्रमुख फिनटेक कंपनी है, फिनटेक कंपनी है। फिनटेक कंपनी जो है वो ये सुविधा देती है कि डिजिटली हम क्या कर सकते हैं, लेन देन कर सकते हैं किसी भी मुद्रा का, ठीक है ना। मुद्रा में हमारे पास पैसा है तो हम उसको क्या कर सकते हैं कि एक से दूसरे व्यक्ति को हम यहाँ पर ट्रांसफ़र कर देते हैं, जैसे यूपीआई के माध्यम से करते हैं, स्कैन करके करते हैं, या फिर किसी के अकाउंट में डायरेक्टली हम उसको सेंड करते हैं। ये सारी चीज़ें जो हो गई वो यहाँ पर कही जाती। तो आगे है, आगे क्या कहता है, आगे कहता है 20 मिलियन से भी ज़्यादा बीस मिलियन से भी ज़्यादा मैंचेट पार्टनर, मर्चेंट पार्टनर है। पेमेंट कंपनी जो है पेटीएम, पेटीएम के साथ मर्चेंट पेमेंट मार्केट में भी सबसे ज़्यादा ग्राहक हैं। इसके नेटवर्क में 20 मिलियन से भी ज़्यादा मर्चेंट पार्टनर हैं। कंपनी के मौजूदा, मौजूदा इसकी ग्राहक प्रति माह 1.4 बिलियन से का भी ज़्यादा लेन देन करते हैं। छोटे स्मॉल बिजनेसेस जो हैं वो आजकल पेटीएम का यूज़ करते हैं और बिग लार्ज स्केल पर भी पेटीएम का यूज़ किया जाता है। और आम, आम रूप से जब हम देखते हैं तो हमारी ज़िंदगी में भी आ, कुछ हद तक लेन देन यूपीआई के माध्यम से होने लग गया है। तो वो भी एक बड़ी यहाँ पर आ, नोट करने वाली चीज़ है कि हम यूपीआई से क्या होता है, लेन देन की आसानी हो चुकी है। और पेटीएम यहाँ पर इस तरह से आया है जैसे हम फ़ोन पे, गूगल पे, इस तरह का एक ऐप है जिसके माध्यम से हम लेन देन कर सकते हैं। पेमेंट की आईपीओ, आईपीओ के लिए प्रा, प्राइस जो है बैंड, प्राइस बैंड जो रहा रखा गया है वो दो हज़ार अस्सी रुपये, टू थाउजेंड एट रुपीज़ से लेके two thousand one hundred fifty rupees तक रखा गया है, शेयर रखा गया है। यहाँ पर प्रति शेयर का वेट जो मूल्य है यहाँ पर वो बताया गया है। कंपनी में न्यूनतम बिट लॉट साइज जो है नाइन इक्विटी शेयर पर है और इसके बाद में छः शेयरों की गुणवत्ता में तय करेगा। मुझे इतना मार्केट का नॉलेज है जितना मैंने आपको बता दिया। सिक्स इक्विटी शेयर पर है यहाँ पर जो भी न्यूनतम बिल्ड लॉय साइज जो है और छः शेयर की गुणवत्ताओं पर में यह तय किया गया है। यहाँ पर खुदरा निवेशक एक लॉट के लिए न्यूनतम बारह हज़ार नौ सौ रुपये का निवेश कर सकते हैं। इससे अधिक अगर कोई करना चाहता है तो बारह से पंद्रह लॉट हो जाएगा। पंद्रह लॉट में एक लाख तिरानवे हज़ार पाँच सौ रुपये का यहाँ पर निवेश किया जा सकता है। कंपनी का लक्ष्य पेटीएम के इकोसिस्टम को और मजबूत करना है। इसके साथ उपभोक्ताओं को, उपभोक्ताओं और व्यापारियों के साथ अधिग्रहण और रिटेंशन वह उनकी प्रौद्योगिकी और वित्तीय सेवाओं को चार हज़ार तीन सौ करोड़ रुपए तक से अधिक पहुंचाना या प्रदान करने में शामिल है, ये यहाँ पर कहा गया है। तो अट्ठारह हज़ार तीन सौ करोड़ रुपए रुपए जुटाने की तैयारी यहाँ पर यह न्यूज़ में कही गई है कि कितने रुपए यहाँ से जुटाए जाएंगे। तो पेटीएम की मूल कंपनी, यहाँ पे पेरेंट कंपनी अगर कहा जाए, वन से वन नाइन सेवन कम्युनिकेशंस अपने आईपीओ की जारी मार्केट में अट्ठारह हज़ार तीन सौ करोड़ रुपए यहाँ पर जुटाने की तैयारी कर रहा है। कंपनी के आईपीओ में मौजूदा शेयर धारकों द्वारा ऑफ, ऑफ for sale O F S के अंतर्गत आठ हज़ार तीन सौ रुपये के इक्विलिटी शेयर और दस हज़ार करोड़ रुपए के इक्विलिटी शेयर जारी करना शामिल है। कंपनी ने अपने शेयर के लिए प्रति शेयर दो हज़ार अस्सी से एक दो हज़ार एक सौ पचास रुपये का प्राइम्स प्राइम्स बैंड तय किया है। यहाँ पर प्राइम बैंड भी यहाँ पर तय किया गया है, इतना प्राइम बैंड रहेगा। और देश का सबसे बड़ा आईपीओ अगर कहा जाए तो यही है। पेटीएम का सबसे कॉल इंडस्ट्री, जो कॉल इंडस्ट्री है या कॉल इंडिया है, कॉल इंडिया कॉल इंडिया का आईपीओ जो है वो देश का सबसे बड़ा आईपीओ था। कॉल इंडिया का आईपीओ दो साल 2010 में आया था। इसके ज़रिए कंपनी ने पंद्रह पंद्रह हज़ार चार सौ पिचहत्तर करोड़ रुपए जुटाए थे, जब निवेशकों की जो एल आई सी के आईपीओ का भी ब्रेकवी बेसब्री से इनकार है, मतलब बेसब्री से इनकार किया गया है, जब से आईपीओ के ज़रिए एलआईसी ने अस्सी हज़ार करोड़ रुपए से एक करोड़ रुपए जुटाए, जुटा सकती है। यहाँ पर ये एलआईसी के बारे में बता रहे हैं कि अगर एलआईसी इसका बेस ब्रिक बेस ब्रिक में इनकार है, वैसे तो से इनकार कर रहा है, इन, इंतज़ार कर रहा है यहाँ पर, सॉरी, यहाँ पर बेस ब्रिक का इंतज़ार कर रहा है। अगर ये भी अगर इस मार्केट में आता है तो अस्सी हज़ार करोड़ रुपए से एक लाख करोड़ रुपए तक यहाँ पर जुटाए जा सकते हैं, ऐसा कहा जा रहा है इस रिपोर्ट के माध्यम से। आई होप आपको यहाँ पर आईपीओ के बारे में कुछ पता चला होगा, पेटीएम के बारे में भी पता चला होगा, पेटीएम कंपनी और कितना रुपए यहाँ पर पेटीएम जुटा रहा है। तो thank you so much for watching. अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much for watching, have a great day. जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye bye, take care.